वाहि गुरु जी का खाल साव वाहि गुरु जी की फते अज आप जी गुर्द्वारा दूख निवारन गुरु का ताल आगरा उत्तर परदेश दे अंदर जो अस्थान है इस पावन पवित्र अस्थान ते चार गुरु सहब अना ने चरन पाई हन तान गुरु नानक सहब जी महराज तान गुरु हर गुबिंद सहब जी महराज तान गुरु तेग बहादर महराज अते तान गुरु गोविन सिंग सहब जी महराज ने इस पावन पवित्र अस्थान ते मुवार्ज चर्ण पाई हैं तान गुरु तेग बहादर सcious जी महराज आगरे दे तर्थी ते दो वार आई हन एक वार जदों असाम तो चलकि सद्गुर जी पंजाब दी तर्थी ते गए अते जोड़ों पंजाब दी तर्थी तो चलके सद्गुर जी गुरु तेग बहादर नौवे पाथशा दिली चांदनी चौंक विखे गए जोड़ों दूसरी बार सद्गुर जी गुरु तेग बहादर सैब जी महराज इस पावन पवित्र अस्थान ते सद्गुर जी ने मुबार्ख चरन पाए सद्गुर जी आए ओ एक समा सी जदो और रंग जेव बादशा गदी ते बैठा और रंग जेव बादशा ने गदी ते बैठते सार ही अपने पितानू अपने प्रावानू सारे नू कैद कर लिता अते जिद्धर भी ओ मंदर देखदा है केंदा भी मंदर टा देओ जिद्धर भी कोई पंड़त बेखदा है केंदा है के इना पंड़तानू मुसल्मान बना देओ हिंदू तर्म नू पावर्त के सनातन आरिया समाज नू ओ खतम करन लगया कैन लगया कि मैं हिंदू तर्म खतम कर देना है सवा मन जंजू उतार के फिर ओ लंगर शक्दा सी पावर्त के रूटी खांदा सी ऐसी हाहा कार चारे पासे जदों मच्ची कश्मीर वाल भी जदों अरंग जेवदी फोज वदी ओथों दे पंड़तानों मुसलमान बनान वास्ते जद कश्मीरी पंड़तानों पता लगा के अरंग जेवदी सेना कश्मीर वाल आ रही है सारे पंड़ता ने कठे होके अमरनाथ मंदर दे अंदर अरदास को पाशना कीती के साड़ा तर्म किमें बचेगा अरदास को बाद उना ने पावर्त के निरना कीता के होन ऐस टैम पहली पार्शाई तो लेके नौमी पार्शाई जो सद्गुरु जी मारा जोद है गुरुनानक दी दर्दी जीडी नौमी जोद है वो हाजर है वो पंजाब दी तर्थीते है क्यों ना आपां सारे मिलके तानगुरु तेग बहादर सहिव जी दे शरन विच जाईए अपनी पुकार दे अपनी फुर्याद उनानु दसिये पंड़त किरपारां फिर पंसो पंड़तानु नार लेके सिरी अननदपुर सहिव जी दी तर्थीते तान गुरु तेग बहादर सहिव जी महराजी दे चरन अच हाजर होए दर्वार सजया होया है पंसो पंड़त जोदों अंदर दर्वार विच जोरो प्रवेश होए संगत ने विख्या के इतने पंड़त गुरु तेग बहादर सहिव जी दे शरंच आई ने सब दे चेरे मुरु जाई होए हन बड़े परिशान हन बड़े पुखेते आई होए हन इना देवते ऐसी केड़ी पीड ऐसी केड़ी मिशकत आ गई पंड़त किरपारां हाथ जोड के गुरु तेग बहादर सहिव जी दे चरनाच बेंती करन लगा हे गुरु तेग बहादर गुरुणान के दी नौवी जोड असी अपनी पुकार ते फुरियाद लेके आप जी दे शर्ण वेच आई हां सानू पता है गुरुणान के दरते जो आन्दा है ओदिया पाबना ते कामना पूर्ण हुंदिया हैं आज औरंग जेव बाक्षा सनातन तर्म आरिया समाज हिंदू समाज नो खतम कर रहा है सानु जबर्दस्ती मुस्लमान बना रहा है नोमे पाक्षा किरपा करो रहमत करो साथे तर्वनों बचाओ तानगुरु तेग बहादर सहीव जी पूर्ण महापुर्ख दी जुरूरत है गुरु गोविदराय जी नौ साल दी वस्ता पिता जी कोल खड़े हन ते गुरु तेग बहादर सहीव जी दे सामने आके कैन लगे गुरु महराज पिता जी चलो आप जी दसो के आप जी तो बटा एस्टम संसार विच कौन है आप गुरु तेग बहादर सहीव जी नौ में जोत हूँ आप तो बटा हूर कौन है गुरु तेग बहादर सहीव जी समझ गए के हुन सहव जादेदा होकम हो गया है के हिंदू तरम दी रख्या किती जाए एहुन गतीनों समालन जोग हो गया है फिर गुरु तेग बहादर के मुसल्मान बन दे हन असी पार्त दे अंदर किसे भी कोने ते जित्थे भी हिंदू रह रहे हैं अपना तर्म अपे तब्दीर कर ला मांगे असी मुसल्मान बन जा मांगे अगर गुरु तेग बहादर सहीब अपना तर्म छट दे हन रहो विचार गुरु तेग बहादर सही जी दि ए जो गल है और रंग जेव तक पहुंची और रंग ये बाक्षा सुनके बड़ा हैरान हुंदा है कि मैं जे एक शक्ष नो मुसल्मान बना लुएंगा ए पूरा पार्त जो है अपने आपी मुसल्मान बन जानगे ते ओ समा रुख जानदा है पावर्त के रोज जो कतल प्रियाम इतियात को हुंदा सी सवामन जंजू उतारना कतलियाम करना उते कुछ ठल पैजनती है समा गुजरिया गुरू तेग बहादर सहीव जी महराज दी गिर्फदारी दा ए वरेंट जारी कर दाया अरंग जीव बाठ्षा के जो भी गुरू तेग बहादर सहीव जी न होवेगी उत्थों दा राजा उत्थों दा कोई भी बजीर पकडरवान वाले नूँ पांसो सून दियां मोरा इनाम दवेगा सो रहो विचार गुरू तेग बहादर सहीव जी महराज जदों फिर दिल्ली दरबार आउन वास्ते अंज्या सिखां समेथ सिरी अनंदपुर सह आपड दरबार नाल हना सद्गरी महराज शंकतान उतारते हूए दिल्ली वाल वाद रएहे हैं जो दों दिल्ली नजभी आया सद्धिगरी महराज जी जो दिल्ली वाल वादरेह सद्थों दा कोड़ा जो इस लाकेवालों आगरेवालों मुह होया तिय SATS Oni advice ben कहे हुँ इस नो क्यों जा रहे हो सद्गुर जी महाराज केंड लगे इस इलाके विच कोई हसन अली मुस्लमान नामदासा नो कोई याद कर रहे है महाराज क्यों याद कर रहे है कि जेडा और आंगे जेव बार्शा ने साड़े गिर्फदारी दा इनाम रख्या पंसों मोरा उस तर्थी ते सुनाया गया उस तर्थी ते रहन वाला हसन अली मुस्लमान जो करेटा पिंट जमना दे किनारे पेंदा है उत्थे ओरेंदा है वो बकरिया चारदा होया शाही बाग विच जाके बैठदा है उसने कान में साड़ी गिर्फदारी दा इनाम जदो उसने सुने आते हुदी मंच इच्छा परगट होई है कि अगर गुरु तेग बहादर जो हन जिन्ना दा नाम तेग बहादर है वो मेरे अत्थों किर्फदार हो जान ते जो अरंग जे बार्शा ने सोने दियां पंसों मोरा इनाम रख्या वो मिनू मिल जावे ते आपां पाइमती दा जी हुण उस हसन अले दी इच्छा पूरी करन वास्ते इस लाकी वल चलना है तान गुरु तेग बहादर सह्व जी महराज पंजा सिखा समेथ फिर आगरे दी तरती ते आगए इस अस्थानते जो आपने दर्शन कीते हन कीरतन दरबार सजया सोनिया रोनका लगिया हन जितना भी ये दरबार सह्व जी आप वेख रहे हो एक करीवन साथे पंसो पूर्ण छिसो साल पुरातन है इस इमारता नो महापुरुक संत बाबा प्रीतम सिंग जी समु सेव के जथे निसमाल के रखे आ है के ओन वाली पीडी है जो नमी जरनेश्र है पाप साथी नमी पीडी है ओना नो इस समे प्राणे इतिहास दी याद आ जावे सो आपने दर्शन कीते हैं ए सब प्रातन है गुरु तेक बहादर सहब जी महाराज पर जो इस स्थान ते आए महाराज ने थे चर्ण पाए साथगुर जी ने विख्या के जो सानु याद कर रहा है जीदा नाम हसन अली है ओ शाही बाग विच बैठा है सब्रातन है गुरु तेक बहादर सहब जान देशन कटकट के अंतर की जान पले पुरे की पीर पचान तो सब्रण जी महाराज हसन अली कोल पहुंच गए हसन अली ने विख्या के शैद कोई इस इलाकी दा कोई राजा को पीर आया है उसने सलाम कीती सब्रण जी महाराज ने क्या पाई सब्रण बहुत प्यास लगी ऐसी बहुत दूरों आये रहा गी रहा बहुत दूरों आये सब्रण जी ने नाम नी दस्या कहन लगा हे पीर जी इस इलाकी दा पानी आप पता है के खारा है सद्गुर्जी महाराज केलने के नहीं पाई इस लाकेदा पाणी खारा नहीं हजारा है पावर्थ के मिठा है जाल लेके आए सद्गुर्जी महाराज वास्ते ओ सामने हजे भी खू शिशोबत है प्रातन भोड़ दा ब्रक्ष भी शिशोबत है सद्गुर्जी महराज वास्ते हो तुन चल लेके आया सद्गुर्जी ने जल चकेया सद्गुर्जी महराज जी किर्पा ना आगरे दा जला है जो इस इलाके दा जला है वो मिठा होया सो सद्गुर्जी महाराजी ने व्योंत बढ़ाई कि एदे हत्थों आपने गिर्फधारी देनी है सद्गुर्जी ने कीमती अंगुठी उतार के हसन अली नो फड़ाई आख्या के हे हसन अली सानु बहुत पुख लगी है पाणी ते तुम किलाया कुछ खानदा प्रबंद कर ओ अंगुठी लेके पावर्थ के जिते ओस समय मिठ्याई इत्याद के मिल दी जदो हलवाई दे कोल गया हलवाई नो कैन लगया पाई ए अंगुठी है एदे बदले खानदा समान मिठ्याई इत्याद के देओ ते एक सद्गुर्जी ने अंगुठी ते दिशाला दिता सी पि इसे दिशाले दे अंदर मिठ्याई पादो ते अंगूटी रख लो जद उस हलवाई ने अंगूटी नो देखिया कि हीरा जड़त अंगूटी है सोने दी है यह ते बहुत महंगी है यह दा बहुत मुल है पर इस गरीब नो पता नहीं भी यह दी कीमत की है एक मिठ्याई दे कारण बस मठ्याई दे पुख लगी है दे पुख दे कारण ए दी कीमत नो पो लगया पुछन लगया हलवाई उसनू के अंगूटी पाई तू कि तो लेके आया चोरी कीति है जा दिन को खजाना मिले है जो काफी लोग पुछ ताश करन लगे ते इसने क्या विच जीज पाई दे अल्ला जी पाई ओदा जी पाई जैता जी सद्गुर जी महराज दे कोड़ सारे लोग कठे होके जड़ आए गुरु तेग पादर सैब जी दे दर्शन कीते कहने लेगे कोई एको मुसल्मान पीर नहीं लगता लग आके पुछते ने सारे लोग के तुछी कितों आय जो शक्ष है उन्हों मैं गिर्फदार करावा जो गुरु तेग बादर सैब ते अरंग जेव ने पांत्सों मोरा आई नाम रख्या है उन्हों मिल जाए मेरी गृपी दूर होवेगी मेरी बतिया दा निकाह होवेगा पाई एदी इच्छा है ओहन असी एदी इच्छा पू प्रण्दी कोई जरूरत निया मैं अपनी गिर्फदारी हसन अलिय दिय जरीये द diplomacy hi this इन्हों पाई जो इछो इच्छोंत मोरा ऌहर ज़ा रोकारे रहे अपनी इस सी किर्फदारी इस तरतितों देरें आगरे दित तो ते गोरु तेग बाहदर सैब जी महाराजी ने आगरे प्रविश कर देयां जिननू ओस स्टैमा जेल खाना खार जांदा इस सर्द खाना खांता से लिए अंदर सर्दियां दें अंदर बड़ा निगा रहेंदा है ते करमी दे प्रमार्थ बढ़ी सी हो वी मापुर्खाने उसनों समाल के रखे ऑनों संगत जो है संगत है प्रात्म विमारता नू असीस मालके रख्या के संक्ता उना दे này, इस समय दे अंदर दर्षन करके अपने जीवन नो सफल करने ते गुरुतेग बहाद्र सहभजी महाराज नुआ उस पौरे दे अंदर, उस जेल खाने दे अंदर, नौ दन नजर बंद रख्या गया सद्गूर जी महराज इच्छा मताब की नौ दने थे रहे नो में पात्षा नौ दना बाद गुरू तेग बहादर सहभ जी महराज इस तर्तीतों जो बार आये अरंग जेब ने जो गुरू तेग बहादर सहभ जी नो दिली तो शाही फोज पेज़े गिर्फदार करनवास दे आगरे पेज़ेया फोज दे सद्गुरुजी महाराज दो सबुर्द होए सद्गुरुजी दा इस अस्थान ते हुकम हो गया कि पाई जमें असी आप चलके असी आप चलके एक हसना ली किसे गरीव दीच्छा पूरी करनवास दे इस इस अस्थान ते गुरु तेग बहादर सहिव जी महाराज गुरु नानक सहिव जी महाराज गुरु गोविन सिंग सहिव गुरु हर गोविन सहिव जी इत्यास दास्था के बाबा बुड़ा जी भी पाई गुर्दाजी दे भी इस तर्थी ते चर्ण पए हान ए अस्थान यूपी उत्तर परदेश विच बढ़या होया सेंती एकड़ विच अस्थान है एस अस्थान दी सेवा जो समु सेवक जथा है संत बाबा प्रीतम सिंग जी जो मुझूदा मुखी हन होन वो सेवा करा रहे हन गुर्मक प्यारे हो जितनी अभी संगता हन ना देड़ जांदिया हन संगतां दे रहन वास्ते बहुत सद्गुरी जी दी किर्पा सदका संगतां दे सिजोग दे नाल सह जोग दे नाल किर्पा दे नाल संगतां दे ठहरन वास्ते बड़े सोने एसी रूम द्याद कहाल बने होई हन संगतां दी किर्पा नाल महाराई दी किर्पा ना चौबी प्वित्र स्थान दा अपा छोड़ विच त्यासनू सरवन कीता है सो इस त्यासनू सुनके अपना जीवन नो सफल करो आके आप जुरूर इस त्थान दे दर्शन करो जो भी तो अटिंगा पाबनाने कामनाने इस त्थान ते गुरू तेग बादर सहीब जी ते चरना चरको जित्थे गुरू तेग बादर सहीब जी ने हिंदू तरमदी रख्या कीती एक हसन अलीदी भी छब हुरी की जद असी में ये इच्छा लेके आवाँगे क्योंकि जो परमात्मा हराप है वाही गुरू है ओ किसी जात तेनी ओ इनसानियत नो देखता है जिदो आपके इनसान बनके गुरू के चरना चाकी चुकांगे फिर महराज के दिने जो शर्ण आवा है तिस कंट लावा है एह बिर्द स्वामी संदा जो गुरू महराज किर्पा करन और आप जी पूरा सहीव थले जाओगे उत्थों देवी दर्शन करो फिर गुरू द्वारा मंजी सहीव जो जिसनों शाही बागा खहा जान्दा सी जित्थों गुरू ते एक बाद सहीव जी ने गिर्पदारी दिती फिर ओदे भी दर्शन करना वाहि गुरू जी का खाल साथ वाहि गुरू जी